हेलो दोस्तों नमस्कार श्टाक मारका सेरोटी चनल में आपका स्वागत है अभी हम बात करने वाले हैं सर्वेसवर फूड लिम्टेड कंपनी की क्योंकि इसके बारे में एक बहुत बड़ी न्यूज लिकल के आते हुए दिखाई दे रहे हैं और वह न्यूज यह है कि यह ज रैसले लेते हुए यह दिखाई देंगे उसका market पर क्या प्रभाव पढ़ता हुगा देखने को मिलेगा और shit वी क्या प्रभाव पढ़ता हुगा देखने को मिलेगा इसके अलावा जो सोम्मार से नया week सुरूं हो रहा है उसके संदर में इसका target भी निकलके आता हुए सबसे पर अगर हम बात करें इसके चार्ट प्रेटन की तो यहां पर आप देख रहा है कि जब 9 अगस्ट को मार्केट बंद हुआ है तो यह जो कंपणी है उसमें लबग 5.5% के आज पास की गिरावर देखने को मिली है और 9 रुपे से नीचे यह 8.70 पैसे पर बंद होता यह 6 महीने की बात करेंगे तो 5-6% की गिरावर दिखा रहा है वहीं अगर आप बात करेंगे अगर यह टेल डेट की तो यह जो कंपणी है अभी लबग 49% के आज पास का रिटरन लिकाल के देता हुए नजर आएगा लेकिन जैसा ही बात करेंगे एक साल के चार्ट पैटन क तो एक साल में जो कंपणी है लबग 28-29% की गिरावर दिखाते हुए नजर आएगे लेकिन अब बात करेंगे मैक्सिम चार्ट पैटन की तो यह जो कंपणी है मैक्सिम चार्ट पैटन में आपको मात्र और मात्र 18-17% का ही रिटरन लिकाल के देते हुए दिखाई देगे क् कुछ समय पहले ही कार्पेट एक्षन करते हुए दिखाई दी है जिसके फाल स्वरूप अभी इसमें जो चार्ट पैटन हो अर्जेस्ट होता हुए दिखाई नहीं दे रहा जैसा ही चार्ट पैटन अर्जेस्ट होगा आप देखेंगे कि यह जो इसका प्रॉफिट दिखा दोस्तों यहां पर आप देख रहे हैं यही वह नीज है जिसके बारे में अम बताते हुए नजर आ रहे हैं और यहां यह लिखा है कि प्रियर इंटिमेशन आप दो बोर्ड मीटिंग है डान 13 अगास 24 सब्सक्राइब दिखाई देंगे और उसमें दो फैसले होते हुए दि दिखाई देगी इसलिए इस कंपनी को अपने वाच लिस्ट में सामिल करिये और इसके संदर में जो भी यह निजलिकल के सामने आएंगी और साथी सथ जो इसका क्यों कर दिकल के सामने आएगा उसे पूरी डिटेल से पढ़ने की कोशिश करिएगा हाला कि हम आपको वीडि निकाल के देगी तो इस कंपनी में एक तरीके से यह कंपनी रॉकेट बनते हुए दिखाई दे सकती है लेकिन अगर यह निगेटिव दिखाई दी तो यह गिरावड भी अच्छी खासी दिखाते हुए भी नजर आ सकती है इसके अलावा यह जो कंपनी है अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए एक बधूत बड़ा प्लान लेके चल रही है और उसके संदर में यह फंटरेजिंस से सम्दित कुछ नीड़े भी लेते हुए दिखाई दे सकती है और यह किस माध्यम से फंड रेजिंग करते हुए दिखाई देगी इसके बारे में भी यह आगे बताते हुए नजर आ रहे हैं कि यह जो कंपनी है जो फर्दर पॉब्लिक इसू है या डेप्ट सिक्योर्टी है इसके अलाव जो प्रेफेंशल इसू है राइट इस हो सकता है कि इसके संदर में डीटेल भी निकल के आता हुआ देखने को मिल जाए वहीं अगर तिसरे इसमें पॉइंट की बात करें तो जो 13 अगस्त को मीटिंग होनी है उसमें जो भी यह फैसला लिया जाएगा उसको यह एप्रूबल देने के लिए आगे बढ़ते हुए दिखाई देने वाले हैं तो इसे साब से आप कह सकते हैं कि जो 13 अगस्त का डेट है वह बहुत ही मतपूर होता हुआ दिखाई देगा क्योंकि इस कंपनी का फ्यूचर निर्धारित होता हुआ भी देखने को मिलेगा अब अगर बात करें इसके डिलेवरी पोजीशन की तो दिखाई दे रहे यह ब्यासी पे जिसमें से साट लाग पायंतारिस जार दुस्सेर डिलेवरी की रूप में उठते हुए दिखाई दे रहे हैं जो कि 69% के आज-पास होते हैं जो यह बता रहे हैं कि भले ही इस कंपनी के संदर में पिछले कुई दिनों से निवजे लिकल क होते हुए दिखाईते रहे हैं और लगभग 30% के आज-पास ट्रेटर भी इस लेके निकलते हुए देखने को मिल रहे हैं इसलिए जो भी रिटेल इन्वेस्टर उनसे एक चीज करना चाहेंगे कि इसमें कोई भी इन्वेस्मेंट करने से पहले अपने वित्य सलाकार से सपोर्ट होता हुए दिखाई दे रहा है क्योंकि बर्तमान कवर्मेंट के द्वारा जो भारत ब्रांड यह एक योजना लेके आई गई है उसके संदर में जम्मू कस्मिर में जो भी चाहें वह वीट हो इसके अलावा जो और जो भी पोड़क्ट है भारत ब्रांड के अंद तो यहां पर आप देख रहे हैं कि चुकि यह जो कंपनी है 9 रुपे से नीचे ट्रेट करते हुए दिखाई दे रही है इसलिए जो फर्स्ट अप टार्गेट दिया जा रहा है वो नौर पे 49 पैसे का दिया जा रहा है और यह इस अधार पे दिया रहा है क्योंकि जो अगल पैसे के उससे भी टोडते हुए देखने को मिल सकती है और जो फॉर्टब टार्गेट है। यूर्टब टार्गेट है दौसर पचास पैसे विए उसके तरफ बढ़ते हुए भी देखने को मिल सकती है nearby की बात करें अगर हम डाउन टार्गेट की तो अगर इसका जो Q1 का रिल्ट ही निगेटिव आता हुआ दिखाई देगा तो हो सकता है इसमें गिरावर भी आता हुए दिखाई दे जाए और बरतमान में जो यह आठ रुपे गया चर्चे 70 पैसे के आसपार करके देखके मिल रही है उससे तोडते भी दिखाई दे जाए और यह सकती है और प्रूर्ट आउन टार्गेट द करुत दिया जा रहा है इसको फिलाल 7 रुपे 68 पैसे का दिया जा रहा है इसलिए इस कंपणी में जर बना के जरूर रखिएगा क्योंकि अगला सब्ता जो होने वाला है बहुत ही महतपूर होता हुआ दिखाई देगा और यह जो कंपणी है वो फिलाल 7 रुपे 68 पैसे से लेके 10 रुपे 50 पैसे के बीच म वो 10 रुपे 50 पैसे का बताया जा रहा है और यहीं पर अगर हम इस कंपणी के बारे में थोड़ा से ब्रीट में आपको बता दूँ तो यह जो कंपणी है एक FMCG कंपणी है और मुख्य रूप से यह जो बासमती राइस है उसके संदर में इस कंपणी को अच्छा खासा ब् बासमती राइस के संदर में एक टैग भी प्राप्त करते हुए दिखाई दी है जिसके बारे में हमने पूरा फूल वीडियो आप बनाया हुआ है वह आप जा कि इसके प्लेलिस्ट में पूरी डिटेल वहां से जनकारी ले सकते हैं इसलिए यह जो कंपणी है भले ही पनी प कंपलब यह नहीं कि जो कंपणी है उसमें आंख मूद कर आप इनवेस्ट मेंट कर लीजिए आप जब इसमेंट करना हो तो इस कंपणी के बारे पूरी डिटेल जनकारी लेने के बाद ही कोई प्रयास करिएगा ताकि आपका पैसा और निवेस के साथ साथ आपका पूरा भ झाल झाल